नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Samsung Galaxy M32 Prime Edition versus Infinix 020 का full depth comparison करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के last में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के dimension की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Galaxy M32 में 6.26 इंच जबकि 0.20 में 6.47 इंच की लेंथ मिलती है विद्ध की बात करें तो, Galaxy M32 में 2.91 इंच जबकि 0.20 में 3.02 इंच की विद्ध मिलती है बात करें थिकनेस की तो Galaxy M32 में 0.35 इंच जबकि 0.20 में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो वेट दोनों फोन का सेम ही 196 ग्राम्स वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं जिस्प्ले टाइप की बात करें तो Galaxy M32 में Super AMOLED जबकि 0.20 में AMOLED की दिस्प्ले मिलती है असपेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20, रेशियो 9 मिलता है जिस्प्ले साइज की बात करें तो Galaxy M32 में 6.40 इंच जबकि 0.20 में 6.7 इंच मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 x 2400 मिलता है, स्क्रीन टु बॉडी रेशियो, गालेक्सी M32 में 84.05 प्रतिशत जबकि 0.20 में 85.98 प्रतिशत मिलता है, बात करें PPI डेंसिती की तो, गालेक्सी M32 में 411 पिक्सेल प्रती इंच, जबकि 0.20 में 393 पिक्सेल प्र प्रतिशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है, अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की, दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो, गालेक्सी M32 में 4 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की, प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेफ्थ कैमरा देखने को मिलता है, और 020 की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की, प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में अन्नोम कैमरा देखने को मिलता है, बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफरमेशन देखते हैं हाद्वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टन पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो Galaxy M32 में Mali G52 MC2 जबकि 0-20 में Mali G57 MC2 मिलता है चिपसेट की बात करें तो Galaxy M32 में MediaTek Helio G80 और 0-20 में MediaTek Helio G99 मिलता है बात करें RAM की तो Galaxy M32 में दो वेरियन्ट देखने को मिलता है जिसमें 4 GB 6 GB की रेम मिलती है जबकि 0-20 में एक ही वेरियन्ट देखने को मिलता है जिसमें 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Galaxy M32 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 128GB की storage मिलती है जबकि 0-20 में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Galaxy M32 में up to 1TB जबकि 0-20 में up to 2TB है operating system दोनों phone में Android V12 देखने को मिलती है बात्री Galaxy M32 में 6000MH जबकि 0-20 में 4500MH देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Galaxy M32 में 2 colors जबकि 0-20 में 3 colors option मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें 99 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy M32 Prime Edition में 6 फाइदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें INFINIX 0-20 की तो उसमें 7 फाइदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Galaxy M32 आगे है में कामरा में 0-20 आगे है फ्रंट सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में 0-20 आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले प्राइस की बात करें तो उसमें जाएं और यह सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना